सभाल रहे योगी आदित तिनाद दरसल एक मेधावी छात्र तो हैं ही अपने आपको मानते हैं लेकिन उनकी उमीद यह है कि डिस्सिंक्शन से वो पास करेंगे पंचायत चुनाओ कह रहे हैं कि मार्क्स कम आ गए हैं ऐसे में अब उन्हें अमित्शाह का फॉर्मूला ही चु कि उत्तरप्रदेश की सियासत का यही उसूल है और चुनावी जीत की गारंटी भी वैसे तो देश में 1967 में ही पिछडी जाती की राजनीती की बुनियाद पड़ गई थी लेकिन 1990 में मंडल आयोग की रिपोर्ट पर अमल होने के बाद पिछडी जात की राजनीती ने आकार अगली जाती साथ है पिछडी जाती को साथ मिलाओ और सत्ता की कुर्सी पर बैठ जाओ इसी सोशल इंजिनीरिंग के फॉर्मूले के दम पर बीजेपी ने उत्कर प्रदेश में एतिहासिक जीत हासिल की 2017 में अखलेश और राहूल की जोडी का रत रोक दिया तो 2019 में बुआ और भतीजे का अब इसी फॉर्मूले पर बीजेपी 2022 में सियासी विसात बिछा कर चुनावी मैदान में उत्रेगी इसे आप बीजेपी के कुछ पिछडी जाती के बड़े चेहरों से समझ सकते हैं नाम केशब प्रसाद मौरे पद जिप्ची सियम नाम स्वतंत्र देव सिंग पद प्रदेश अध्याक्ष नाम कल्यान सिंग पद पूर गवर्नर नाम स्वामी प्रसाद मौरे पद कैबिनेट मंत्री नाम लक्ष्मी नराणी चौधरी पद कैबिनेट मंत्री नाम अनिल राजभर पद कैबिनेट मंत्री नाम अनुप्रिया पटेल पद सांसद नाम प्रवीन निशाद पद सांसद बीजेपी को सबसे बड़ा खत्रा अख्लेश यादब से है क्योंकि पिछडी जाती में यादवों का एकमुष्ट वोट स्पी को जाता है और अगर गयर यादब पिछडी जाती उनके साथ जुड़ गई तो बीजेपी का खेल खराब होना पक्का है बीजेपी की पूरी प्लानिंग है जात के हिसाब से उत्तर प्रदेश की सियासी जमीन पर सीचना बुंदेल खंड और पुरवांचल के जिलों में लोध, कुर्मी, पाल और कुश्वाह जैसी जातियां यादवों के बराबर की हैसियत रखती है और अक्सर यादवों के असर को नीट्रल कर देती है और बीजेपी की रर्णीत यही है बीजेपी के सामने चुनाती बड़ी है क्योंकि 2017 में बीजेपी ने छोटी छोटी पार्टियों के साथ गडवंदन किया था आज गडवंदन के कुछ साथी नाराज हैं तो कुछ छोड़ चुके हैं हम सब लोगोंने मिल करके बीजेपी की सरकार सत्रह में बनाई हम लोगों के सहारे गुर्णीस में भी उपी में उन्होंने चुनाव जीता जब पिछणों के अधिकार की बात आती तो हनन होता है 79 अजार सिक्षक भरती में 5844 पद योगी जी ने पिछणों का लूट लिया क्या अनुप्रिया जी सदन में इस बात को योगी अमिसाया और मोदी से सवाल करेंगी क्या यहां आसीस जी सदन में इस बात को रखेंगे उनके नव भी धायक हैं क्या सदन में बोलने की हिमत है यहां को यह समझना है कि बीजेपी गयर यादब पिछड़ी और अती पिछड़ी जाती को साधना चाहती है क्योंकि जीट का फॉर्मूला तभी तयार होता है करीब 48 प्रतिशत पिछड़ी जाती का वोट बैंक सबसे ज्यादा करीब 20 प्रतिशत यादब 28 प्रतिशत गयर यादब ओविसी बीजेपी की नजर है करीब 8 हीजदी कुर्मी वोट पर 27 में बीजेपी का फॉर्मूला एकदम कलियर था जिसके दम पर अमिद्ञा ने यूपी फतेह किया जनरल वोट बैंक, गैर पिछड़ी वोट बैंक, दलित वोट बैंक यानी बीजेपी की जी बीजेपी को पता है बीजेपी ने पिछडी और अती पिछडी जात को साधने के लिए कई जिलों में पिछड़ों और दलितों को संगठन की कमान सौप रखी है लेकिन बीजेपी के प्लायन 2020 पर विपक्ष प्राहर कर रहा है 2022 से पहले चुनावी मौसम का आगाज हो गया और बीजेपी ने इसकी शुरुवात कर दी है अब देखना होगा कि 2022 में बीजेपी की सोशल इंजिनियरिंग क्या सियासी बिसात पर एक्दम सही सावित होगी यानि शेह और मात का खेल अभी पाकी है सबसे बड़ा फैक्टर OBC फैक्टर है और उसी की वजह से बीजेपी लगभग 50 प्रतिशत वोटिंग तक पहुँच गई है और इसे बीजेपी किसी सूरत में खोना नहीं चाहती ये जो पूरा का पूरा घटना क्रम राजनेतिक आपको दिखाई दे रहा है इसके पीछे एक बड़ी वजह ये है कि बीजेपी 2022 के चुनाव में एक बार फिर OBC वोट बैंक पर अपने नजनें गड़ाए हुए है और दोबारा से अपने वोट बैंक को उसी प्रचंड तरीके से पाना चाहती है कुमार अभिशेग लखनव आज तरह